मैनपुरी की बेटी ने जिलाव प्रदेश और देशी नहीं बलके पूरे बिस्व में अपना नाम रोशन कर दिया गितानजली सिरी मैनपुरी में जन्मी भारत की बो पहली मेला है जिसे अंतर राष्टिय बुकर प्राइस मिला गितानजली सिरी को खुद नहीं पता था क्यों उन्हें इतना बड़ा खिताब हासिल हो जाएगा आज मैनपुरी की गितानजली सिरी की चर्चा पूरे बिस्व में है बच्चा बच्चा उनके बारे में जानना चाहता है गीतांजली स्री कौन है? कहां जन्म हुआ? और इस मकाम तक कैसे पहुँची? ये सब हम आपको इस ख़बर में बताएंगी दरसल मैनपूरी जिले में जन्म हिंदी की जानी मानिक कथाकार गीतांजली स्री के उपन्यास रेट की समाधी के एंग्रेजी रूपांतरड टॉम ओप सेंट को इस साल का अंतर राष्टिय बुकर प्राइज मिला है ये प्रुसकार लंदन में आउजेट समारों में दिया गया उनकी इस उपलब दी ने अंतर राष्टिय इस्तर पर देश परदेश और मैनपूरी को गौरवानवित किया है गीतांजली स्री वे भारत की पहली मेला है जिनके उपन्यास को अंतर राष्टिय बुकर प्राइज मिला है प्रुसकार मिले के बाद गीतांजली स्री ने कहा उपन्यास को लिखते समय उन्होंने कभी कलपना नहीं की थी कि एक दिन उनकी इस क्रति को इतना बड़ा सम्मान मिलेगा इस बरुसकार से हंदी साहत और साहतिकारों का सम्मान बड़ा है जीतांजली स्री पिछले 23 वर्सों से लेखनकार कर रही है उन्होंने पहला उपन्यास माई लिखा था वह अब तक काई उपन्यास और कहानी संग्राय लग चुकी है जीतांजली स्री का जन मुतर प्रदेश के मैनपुरी में 12 जून 1957 को हुआ था पिता अंडुध पांडे सिबिल सेबा मेर्थ थे और गीतांजली स्री के जन के समय उनकी तैनाती जिला कलेक्ट्रेट के पत पर थी गीतांजली स्री ने बताया कि उन्होंने बच्पन के दो साल मैनपुरी में गुजारे इसके बाद पिता का इस्तान अंत्रण हो गया और उनकी प्राहरम में एक सिश्चा प्रदेश के अलागलग सहरों में हुई लेडी स्री नाम कॉलेज दिल्ली से इसनातक और जबालना नेरू पिश्मिंद्याले से एतिहास में में किया बर्तमान में वह दिल्ली में नवास कर रही है उपन्यास रेट की समादी के अंग्रेजी रूपांतर टॉम आप सेंट की लेख का गितानजली स्री को अंतराष्टिय बुकर प्राइस मिलने पर जिले के सहतकार स्वैम से बग और गौरवाम्मित महसूस कर रहे है हर्स जताते हुए उन्होंने गितानजली स्री को बढ़ाई दी है गितानजली स्री ने बताया कि पता कि इस्तान अंतर के बाद उनका मेंपुरी आना जाना हुआ मेंपुरी के बारे में उन्हें याद नहीं है मानिये श्री पांडे से मैनपुरी का जिक्र कई बार सुना मौका मिलेगा तो मैनपुरी जरूर आएंगी गितानजली श्री को अंतराष्टिय बुगर प्रायस मिले से जिले की अंतराष्टिय इस्तर तक पहचान हुई है कुछ समय पहली तक जिले के युवा सहतिकार भी उनके बारे में नहीं जानती थी आज भी गीतांजली स्री की रहा पर चलना चाहती है